आज मैं आपको तीन ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूं जिसके थ्रू आप अपनी वेबसाइट में Traffic लेके आ सकते हैं। अब आपकी वेबसाइट ब्लॉगर में है या फिर वर्डप्रेस, वो मैटर बिल्कुल भी नहीं करता, पर ये जो तीनों तरीके हैं वो सिर्फ बिगनर्स के लिए है, जिनको अच्छी खासी नॉलेज है उनके लिए ये वीडियो बिल्कुल भी नहीं है। अब वो कौन से तीन तरीके हैं, कैसे आप अपनी वेबसाइट में Traffic लाएंगे, वो जानने के लिए वीडियो को ज़रूर देखें। मैं हूं vedant और welcome है आपका techno vedant channel में। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर ज़रूर क्लिक करें। सबसे पहला तरीका क्यू एन ए वेबसाइट, मतलब क्वेश्चन एंड आंसर की बहुत सारी वेबसाइट्स होती है, उसके अंदर आप एक अच्छी खासी पोस्ट लिख के अपने लिंक को ऐड कर सकते हैं। मैं इसका कुछ एग्जाम्पल दिखाना चाहता हूं जिससे आपके लिए समझना काफ़ी ईजी हो जाएगा। आपको गूगल में जाना है, वहां पर लिखना है top ten Q and A websites. Quora के साथ साथ आपको बहुत सारी वेबसाइट्स मिलेगी। इनको कैसे यूज करना है मैं जस्ट आपको एक सिंपल सा एग्जांपल दूंगा जिससे आपके लिए समझना बहुत ईजी हो जाएगा। सबसे पहले तो आपकी जो माइक्रोनिश वेबसाइट है आपने उसके ऊपर एक पोस्ट लिखनी है। फॉर एग्जाम्पल आपने पोस्ट लिखनी है बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग टूल्स के ऊपर, उसे आप गूगल में ज़रूर सर्च करें। कभी-कभी हम जो टॉपिक सोच लेते हैं उससे थोड़ा सा हटके या कुछ वर्ड्स आगे पीछे करके ऑडियंस गूगल में सर्च करती है, तो जो आप टॉपिक, जो भी आपका कीवर्ड है उसे एक बार गूगल में ज़रूर टाइप करें। उसके बाद जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे तो पेज को थोड़ा सा नीचे करेंगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगी पीपल आल्सो आस्क, मतलब इस कीवर्ड के ऊपर लोग और क्या-क्या पूछ रहे हैं आपको उसका आइडिया मिल जाएगा। पर जो मेन आपका कीवर्ड है डिजिटल मार्केटिंग टूल्स, यहाँ पे क्वेश्चन में वो ज़रूर आना चाहिए। अब यहाँ पे लिखा है what is the best digital marketing tool in 2021। अब आप इसको 21 की जगह 22 कर सकते हैं, ईयर चेंज कर सकते हैं। यहाँ से मैंने इसको कॉपी करा और जो भी टॉप 10 वेबसाइट्स है वन बाय वन आपने सबको ओपन करना है। एग्जाम्पल मैंने कोरा को ओपन करा और यहाँ सर्च में आप इसे टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद आपके पास ऑप्शंस आएगी और उसमें आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन दिखाई देगा। यहाँ पे आप देखेंगे लोगों ने इसका नीचे आंसर दिया हुआ है और बहुत स्मार्ट तरीके से दिया हुआ है। यहाँ पे मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे नीचे आपको एक लिंक मिलेगा रीड मोर का। जैसे ही आप रीड मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे गूगल साइट का आप देखेंगे यहाँ गूगल साइट का एक पेज ओपन हो गया। पेज को जब नीचे करेंगे तो यहाँ पे आपको एक लिंक मिलेगा। जैसे ही आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट मेन वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अब इस चीज़ को समझने की कोशिश करना, गूगल साइट का एक पेज बनाने में मुश्किल से 5 मिनट लगते हैं। अगर किसी भी वजह से क्वोरा या किसी भी और वेबसाइट में आपके लिंक या फिर आपकी वेबसाइट को ब्लॉक करा जाता है तो डायरेक्ट आपकी वेबसाइट ब्लॉक नहीं होगी, वो पेज ब्लॉक होगा, आपकी वेबसाइट लाइव रहेगी। और ये एक बहुत स्मार्ट तरीका है। आप थोड़ा सा मैटर लिखे गूगल साइट्स के अंदर और नीचे अपनी वेबसाइट का लिंक दे दें। इस तरह से आप क्यू एन ए वेबसाइट से काफ़ी अच्छा खासा Traffic लेके आ सकते हैं। और आप सब जानते होंगे क्वोरा जैसी बहुत सारी वेबसाइट है जिनके अंदर मिलियंस में Traffic आता है।
यहाँ पर आप देखेंगे लगभग 700 मिलियन का Traffic आ रहा है। तो कितने ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं आपकी website में Traffic आने के, इस चीज़ को आप समझ सकते हैं। एक महीने के अंदर 700 मिलियन Traffic अगर किसी website में आए तो। चलते हैं अपने दूसरे Traffic सोर्स की तरफ, वो है गेस्ट पोस्टिंग। गेस्ट पोस्टिंग के कुछ रूल्स होते हैं, पर उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि गेस्ट पोस्ट हम कहाँ पे करेंगे। उसके लिए आपको गूगल में जाना है, गेस्ट पोस्टिंग साइट्स लिखना है। साइट्स लिख सकते हैं, वेबसाइट्स लिख सकते हैं। यहाँ पे आपको कुछ website मिलेगी और जैसे ही आप मोर आइटम पे क्लिक करेंगे, पेज को नीचे करेंगे तो आपको एक अच्छी खासी लिस्ट मिल जाएगी जिसके अंदर जाके आप गेस्ट पोस्टिंग कर सकते हैं। मीडियम का नाम आपने ज़रूर सुना होगा, बहुत पहले मैंने उस पर वीडियो भी बनाया था। आप देखेंगे मीडियम जैसी website ट्वेल्थ नंबर पे है। अगर मैं इस website पे क्लिक करता हूँ तो इसका भी Traffic हम चेक कर लेते हैं कि ट्वेल्थ नंबर पे जो website है उस website का Traffic 170 मिलियन का आ रहा है। अब गेस्ट पोस्टिंग करते हुए आपको किन पॉइंट्स का ध्यान रखना है। सबसे पहले तो जो भी website है उसके अंदर साइन अप करना पड़ेगा, ये कॉमन सी बात है। कुछ फ्री होंगी कुछ पेड होगी, तो मैं रिकमेंड यही करूंगा स्टार्टिंग में आप फ्री website को ही चूज करें। उसके बाद वहां पे आपने अपनी निश के अकॉर्डिंगली कैटेगरी को सिलेक्ट करना है। आपने एक यूनिक आर्टिकल लिखना है, ऐसा नहीं करना कि अपनी website का लिखा हुआ आर्टिकल कॉपी करा और वहां पे पेस्ट कर दिया। कभी-कभी गूगल ऐसी website से भी आर्टिकल्स को ले लेता है, मतलब कि अगर कोई भी गूगल में कीवर्ड टाइप कर रहा है और उसको वो कहीं पे भी नहीं मिलता तो वो इन वेबसाइट्स, गेस्ट पोस्टिंग website से उन आर्टिकल्स को ले लेता है और वहां से आपकी website में Traffic चला जाता है। यूनिक आर्टिकल के ऊपर मैं काफ़ी सारे videos बना चुका हूँ। उसके लिए आपने यूट्यूब में जाके यूनिक आर्टिकल techno vedant लिखना है। आप देखेंगे यहाँ पूरी प्ले लिस्ट है जिसके अंदर 27 वीडियो है। नहीं तो आपको पर्टिकुलर कोई भी वीडियो देखना है तो उसके अंदर आपको कोई ना कोई इंफॉर्मेशन ज़रूर मिलेगी यूनिक आर्टिकल से रिलेटेड। आपने कैटेगरी सिलेक्ट कर ली, यूनिक आर्टिकल लिख लिया, यूनिक आर्टिकल के अंदर आप इमेजेस भी लगाएंगे, प्लस ऑन पेज एसईओ का आपने खास ध्यान रखना है। उसमें भी अगर आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आ रही है तो यूट्यूब में जाके ऑन पेज एसईओ techno vedant लिखेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे videos मिल जाएंगे। पर इसमें मैंने प्रॉपर तरीका बताया है ऑन पेज एसईओ और कीवर्ड प्लेसमेंट करने का। लगभग डेढ़ लाख लोग इसको देख चुके हैं अभी तक। अब चलते हैं हम अपने थर्ड पॉइंट की तरफ, वो है social media. Social media में तो इतना Traffic आता है वो हर कोई जानता है। social media में बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है तो उसका यूज़ आप ज़रूर करें। एग्जाम्पल मैं फेसबुक का दूंगा, पर बहुत सारी social media वेबसाइट्स होती है पर उनको यूज़ करने का तरीका बहुत अलग है। यहाँ पे आपको अपना फेसबुक ओपन करना है, सर्च फेसबुक में आपको अपनी निश सिलेक्ट करनी है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं हेल्थ एंड फिटनेस के बारे में बात करूंगा, आप यहाँ से अपनी निश को सिलेक्ट करें। उसके बाद आपने ग्रुप्स में जाना है, ग्रुप्स में जाने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे काफ़ी सारे आपको ग्रुप्स मिल जाएंगे। पर एक चीज़ का आप ध्यान ज़रूर दें, आपने ऐसा नहीं करना कि किसी ग्रुप को ज्वाइन कर लिया, वहाँ पे एक थंबनेल डाल के अपनी website का लिंक ऐड कर दिया। ये बिल्कुल गलत तरीका होगा, इससे हो सकता है आपको उस ग्रुप में ब्लॉक कर दिया जाए। आपको इन ग्रुप्स के अंदर भी काफ़ी अच्छी इंफॉर्मेशन देनी है, एक तरह से मिनी यूनिक आर्टिकल लिखे। और ऐसा नहीं है हर आर्टिकल में आप लिंक ऐड करते रहे। शुरू में ट्रस्ट बनाने के लिए तीन चार ऐसे टॉपिक सिलेक्ट करें, ऐसे आर्टिकल लिखे जिसमें किसी भी तरह का कोई लिंक नहीं होना चाहिए। उसके बाद बीच में, लास्ट में या जहाँ पे भी आपको ठीक लगता है बिटली या फिर इस तरह के जो यूआरएल शॉर्टनर्स होते हैं उसके अंदर अपने लिंक को शॉर्ट करें और वो ऐड करना स्टार्ट कर दे। नहीं तो डायरेक्ट आप अपनी website का लिंक देना चाहें तो वो भी दे सकते हैं और यहाँ से भी आपको अच्छा खासा traffic आएगा। पिंटरेस्ट के बारे में आप सब जानते होंगे। पिंटरेस्ट से आप अपनी website में कैसे traffic लेके आ सकते हैं और वो भी मैसिव traffic, छोटा मोटा भी नहीं। उसके ऊपर मैं बहुत पहले वीडियो बना चुका हूँ। पिंटरेस्ट techno vedant लिखेंगे तो आपको ये वीडियो मिल जाएगा, इस वीडियो को आप ज़रूर देखें। इस तरह की चीज़ें करने से एटलीस्ट आपकी website में स्टार्टिंग में organic traffic आना स्टार्ट हो जाएगा। ऐसे ही टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।